चुनाव आयोग ने आज गुजरात विधानसभा चुनावों की तारीखों का ऐलान कर दिया।
गुजरात में नौ दिसंबर और चौदह दिसंबर को वोटिंग होगी और फैसला हिमाचल प्रदेश के साथ ही अठारह दिसंबर को आएगा। पहले चरण में उन्नीस जिलों की नवासी सीटों पर नौ दिसंबर को वोट पड़ेंगे, जबकि दूसरे चरण में चौदह दिसंबर को चौदह जिलों की तिरानवे सीटों पर वोट डाले जाएंगे। विधानसभा चुनाव में चार दशमलव तीन तीन करोड़ वोटर्स पचास हजार एक सौ अट्ठाईस पोलिंग स्टेशनों पर गुजरात में नई सरकार चुनेंगे।
Date of polling would be fourteenth December two thousand seventeen, Thursday. ninth December for first phase and fourteenth December for second phase. Uh, counting, date of counting will be eighteenth December for both the phases.
चुनाव आयोग ने निष्पक्ष चुनाव के लिए कड़े सुरक्षा इंतजाम किए हैं। आयोग की तरफ से इस चुनाव में प्रति उम्मीदवार खर्च की सीमा अट्ठाईस लाख रुपए तय की गई है।
And all the candidates are also required to furnish their expenditure within thirteen days of the declaration of results with the D O.
Gujarat में सबसे ज्यादा बत्तीस फीसदी जनता ओ बी सी है। गुजरात में दलित आदिवासी बाईस फीसदी और सवर्ण बीस फीसदी हैं। गुजरात में सोलह फीसदी पटेल पाटीदार और दस फीसदी मुस्लिम हैं। गुजरात में दो हज़ार चौदह से अब तक तीन मुख्यमंत्री रहे हैं। पी एम मोदी के बाद और विजय रूपानी से पहले आनंदीबेन पटेल सी एम थी।
गुजरात में पंद्रह साल बाद नरेंद्र मोदी की गैर मौजूदगी में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं।
गुजरात के सी एम विजय रूपानी ने गुजरात चुनाव में बी जे पी की बड़ी जीत का दावा किया है।
गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने दावा किया है कि इन चुनावों में बी जे पी तीन चौथाई बहुमत के साथ सरकार बनाएगी। सी एम रूपानी ने कहा है कि राज्य में कहीं भी सत्ता के विरोध की बात नहीं है।
हम स्वागत करते हैं, तैयार हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि हम तीन चौथाई यानी कि थ्री फोर्थ मेजोरिटी से भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
चुनाव आयोग ने आज दो चरणों में होने वाले विधानसभा चुनावों की तारीखों का ऐलान किया है। गुजरात में पहले चरण में नौ दिसंबर को वोट डाले जाएंगे, जिनमें कच्छ, सुरेंद्रनगर, मोरबी, राजकोट, जामनगर, देवभूमि द्वारका, पोरबंदर, जूनागढ़, गिर सोमनाथ, अमरेली, भावनगर, बटोड, नर्मदा, भरूच, सूरत, तापी, डांग्स, नवसारी और वलसाड शामिल है। वहीं दूसरे चरण में चौदह दिसंबर को अहमदाबाद, बनासकांठा, पाटन, मेहसाणा, साबरकांठा, अरवल्ली, गांधीनगर, आणंद, खेड़ा, महिसागर, पंचमहल, दाहोद, वडोदरा और छोटा उदयपुर में मतदान किया जाएगा। गुजरात में मोदी के बाद सी एम के लिए कोई बड़ा चेहरा नहीं है। जी एस टी को लेकर राज्य के कुछ व्यापारी नाराज हैं। नोटबंदी से परेशान लोगों को समझाना भी बी जे पी के लिए बड़ी चुनौती। पाटीदार आंदोलन से पटेल वोट के बंटने का खतरा बी जे पी को है।
गुजरात चुनाव में इस बार सभी सीटों पर वी वी पैट मशीनों से वोटिंग होगी।
अहमदाबाद में राहुल गांधी और Hardik Patel की मुलाकात के नए सबूत सामने आए हैं।
ये तस्वीरें तेईस अक्टूबर की हैं। अहमदाबाद के होटल उमेद ताज में राहुल गांधी ठहरे थे। Hardik Patel उमेद होटल के उस कमरे में आते जाते दिख रहे हैं जिसमें राहुल गांधी ठहरे थे। हालांकि आज भी Hardik Patel इस मुलाकात का खंडन कर रहे हैं और सी सी टी वी फुटेज के लीक होने पर सवाल उठा रहे हैं।
मैंने कल भी कहा, बार बार कह रहा हूँ, मैं राहुल गांधी से नहीं मिला, अगली बार मिलने वाला हूँ। इस मुद्दे पर ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोवर्सी करने का प्रयास भाजपा भाजपा के द्वारा हो रहा है, क्योंकि भाजपा कहीं ना कहीं डर गई है कि ये मुलाकात से कहीं वो हार ना जाए या फिर अगली मुलाकात होने से उसको कोई नुकसान ना हो। इस मुद्दे पर सब टिके हुए हैं। ये पूछिए कि लीक कैसे कर दिए उन्होंने सी सी टी वी। कल जाकर आप ताज में जाओगे अपने परिवार के साथ या फिर कोई दूसरा आदमी परिवार के साथ जाएगा और गवर्नमेंट से अपनी दुश्मनी कि आप सी सी टी वी लीक कर दोगे।
वहीं बीजेपी पटेल के इस इनकार पर हमला कर रही है। इससे पहले उमेद होटल के बाहर की सी सी टी वी की तस्वीरें सामने आई थी, जिसमें Hardik Patel के होटल में आने और जाने की तस्वीरें थीं। गुजरात में सोलह फीसदी जनसंख्या वाले पाटीदार समाज के लोग दो हिस्सों में बटे हैं। पाटीदार बीजेपी समर्थक हैं। गुजरात में साठ फीसदी लेवा पाटीदार और चालीस फीसदी कड़वा पाटीदार समाज के लोग हैं। दो हज़ार बारह विधानसभा चुनाव में बयासी फीसदी कड़वा पटेल ने बीजेपी, सात फीसदी ने कांग्रेस को वोट दिया।
आगे बढ़ते विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और अमेरिकी विदेश मंत्री रेक्स टिलरसन के बीच आज रणनीतिक मुद्दों पर चर्चा हुई।
नई दिल्ली में भारत और अमेरिका के हितों को लेकर आज अहम बैठक हुई। अमेरिका और भारत के विदेश मंत्रियों ने पाकिस्तान में आतंकियों के सुरक्षित ठिकानों को खत्म करने और एच वन बी वीजा जैसे मुद्दों पर बातचीत की। मुलाकात के बाद अमेरिकी विदेश मंत्री रेक्स टिलरसन और सुषमा स्वराज ने साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया।
इन हमलों से ये पता चलता है कि आज भी आतंकवादियों को सुरक्षित शरणगाह और समर्थन देने वाले तत्व मौजूद हैं। मैं और विदेश मंत्री टिलरसन इस बात पर सहमत थे कि हमें मिलकर ये सुनिश्चित करना होगा कि कोई भी देश आतंकवादियों को सुरक्षित शरणगाह उपलब्ध ना करा पाए और जो देश आतंकवादियों को समर्थन देते हैं या आतंकवाद का प्रयोग करते हैं उन्हें जिम्मेदार ठहराया जाए।
भारत आने से पहले अमेरिकी विदेश मंत्री पाकिस्तान दौरे पर गए थे। हाल के दिनों में भारत आने वाले टिलरसन सबसे बड़े अमेरिकी अधिकारी हैं। पीएम मोदी और ट्रंप आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में सहयोग की इच्छा जता चुके हैं। अमेरिका के रक्षा मंत्री जेम्स मैटिस कह चुके हैं कि पाकिस्तान को आतंक का रास्ता छोड़ना होगा।
अमेरिका कह चुका है कि वो आतंक को लेकर पाकिस्तान की गतिविधियों पर नजर रखे हुए है।
जम्मू कश्मीर में आतंकियों के खिलाफ सुरक्षा बलों का संयुक्त सर्च ऑपरेशन चल रहा है। शोपियां के बड़े इलाके में यह अभियान चलाया जा रहा है।
जम्मू कश्मीर में पिछले दिनों हुई आतंकी वारदातों के खिलाफ आज सुरक्षा बलों का बड़ा अभियान शुरू हुआ। सेना, पैरामिलिट्री और जम्मू कश्मीर पुलिस की ज्वाइंट टीम शोपियां के करीब बीस गांवों में सर्च ऑपरेशन चला रही है। सुरक्षा बलों को इस इलाके में कई आतंकियों के छिपे होने की खबर मिली थी, जिसके बाद आज सुबह तड़के बड़ी संख्या में सुरक्षा बलों ने सर्च ऑपरेशन शुरू किया। इस दौरान सभी गांवों की घेराबंदी की गई है और तलाशी ली जा रही है।
साउथ कश्मीर में जैसे कि आपको पता है, पिछले एक वीक में टेररिस्ट ने कुछ सिविलियंस को भी टारगेट किया है, पॉलिटिकल वर्कर और गवर्नमेंट ऑफिसर्स को भी टारगेट किया है और इस इलाके में काफ़ी टेररिस्ट के मौजूद होने की समाचार है आर्मी के पास। उसके मद्देनज़र ये सी आर पी एफ, पुलिस और आर्मी ने एक सर्च ऑपरेशन जारी किया।
सुरक्षा बलों की यह कार्रवाई पिछले दिनों शोपियां में राजनीतिक दल के सदस्यों, सरकारी अधिकारी और आम नागरिकों पर हुए आतंकी हमले के विरोध में हो रही है। सर्च ऑपरेशन में जम्मू कश्मीर पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप के जवान शामिल हैं। सर्च ऑपरेशन में सेना की बासठ आर आर, चौवालीस आर आर और एक आर आर शामिल है। शोपियां सर्च ऑपरेशन में सी आर पी एफ की चौदहवीं वाहिनी भी शामिल है। शोपियां के सगुन, हैफ, श्रीमाल, नागबल, बारबुग और चित्री गांव गांव में सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। तुरकवागन, मलडूरा, केशु, कटगम और नुले पोशवारी में भी सर्च ऑपरेशन जारी है।
पिछले साल आठ जुलाई को हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकी बुरहान वानी के मारे जाने के बाद से इस जिले के सैंतीस युवक गायब हैं, जिनके आतंकी संगठनों में शामिल होने की आशंका है।
आर्मी चीफ बिपिन रावत ने कहा है कि कश्मीर पर केंद्र के प्रतिनिधि भेजे जाने के फैसले का सेना की कार्रवाई पर कोई असर नहीं होगा।
सेना अध्यक्ष ने साफ किया है कि कश्मीर मसले पर केंद्र की तरफ से नियुक्त विशेष प्रतिनिधि का सेना की कार्रवाई पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जनरल रावत ने कहा है कि सेना पहले की तरह आतंकियों के खिलाफ अपना अभियान जारी रखेगी।
उरी वाले जैसे हमला हुए हैं, उसके लिए हमारे को आगे के दिनों में तैयार रहना है। ये मैं नहीं कहूंगा कि एक बार हमला हुआ, दो बार हमला हुआ, आगे हमला नहीं होगा। हमें सतर्क रहना है, तैयार रहना है।
इससे पहले सोमवार को सरकार ने पूर्व आई बी निदेशक दिनेश्वर शर्मा को कश्मीर के लिए विशेष प्रतिनिधि नियुक्त किया था, जो कश्मीर में सभी पक्षों से बातचीत करेंगे। केंद्र सरकार के इस फैसले का राजनीतिक दलों ने स्वागत किया है। कल जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला ने मामले में पाकिस्तान से भी बात की वकालत की थी, जिसे राज्य सरकार ने खारिज कर दिया।
कोई भी बातचीत ठीक है, मगर मुझे ये बताइए कि जो पटगांवकर साहब, रीता कुमार, वो तीन इंटरलॉक्यूटर्स जो आए थे, दो साल यहाँ गुजारे।
पाकिस्तान पाकिस्तान से भी बातचीत होनी चाहिए।
देखिए, पाकिस्तान के अभी वो वक्त नहीं आया, फैसला लिया जाएगा।
दिनेश्वर शर्मा भारतीय पुलिस सेवा के उन्नीस सौ उन्यासी बैच के रिटायर्ड अधिकारी हैं। दिनेश्वर शर्मा दो हज़ार चौदह से दो हज़ार सोलह तक आई बी के निदेशक रह चुके हैं। दो हज़ार दो से कश्मीर में बातचीत के लिए केंद्र सरकार की ओर से दिनेश्वर शर्मा चौथे प्रतिनिधि होंगे। केंद्र के प्रतिनिधि दिनेश्वर शर्मा को सरकार ने कैबिनेट सचिव का रैंक दिया है।
आर्मी चीफ ने कहा है कि जम्मू कश्मीर में हालात पहले से बेहतर हुए हैं और सेना रणनीति के आधार पर काम कर रही है।
दिल्ली में आपराधिक वारदातें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। पिछले चौबीस घंटे में दिल्ली के अलग अलग इलाकों में तीन लोगों की हत्या हुई।
दिल्ली के शालीमार बाग में बदमाशों ने कार में सवार पति पत्नी पर अंधाधुंध फायरिंग की और फरार हो गए। बदमाशों की गोली से कार सवार महिला गंभीर रूप से जख्मी हो गई, जिसकी अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। वारदात के वक्त कार में महिला की दो साल की बेटी भी थी। गनीमत रही कि उसे कोई गोली नहीं लगी। महिला के पति का दिल्ली के पहाड़गंज इलाके में होटल है। परिवार वालों ने अस्पताल पर भी इलाज में देरी का आरोप लगाया है।
जैसे ही यू टर्न किया, उन्होंने आगे गाड़ी आगे लगा दी। गाड़ी आगे लगा के उन्होंने शीशे पे उसे वो मारा उसको, तो शीशा टूट गया। फिर उन्होंने गोली रिवाल्वर निकाल के उनकी, तो ये हमारे पंकज लाल, उन्होंने उसको।
मामला दर्ज कर लिया है। हालांकि अब तक बदमाशों का सुराग नहीं लग सका है। चौबीस अक्टूबर को कृष्णानगर में स्क्रैप व्यापारी की गोली मारकर हत्या। तेईस अक्टूबर को उस्मानपुर में तेईस साल के युवक का मर्डर। बाईस अक्टूबर को बदमाशों ने भजनपुरा में आरिफ नाम के व्यक्ति का मर्डर कर दिया।